आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके पास है कोई Redmi या फिर MI का फ़ोन और अगर आप अपने फ़ोन में यहाँ पर लॉक लगाना चाहते हैं, यानी कि Screen Lock कैसे सेट कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो सबसे पहले अपने फ़ोन में इसके लिए सेटिंग्स को ओपन करिए। अब सेटिंग्स में आने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और आपको एक ऑप्शन मिलेगा यहाँ पर पासवर्ड एंड सिक्योरिटी। तो यहाँ पर ये ऑप्शन आप सेटिंग्स में सर्च कर लीजिए, अगर आपको नहीं मिलता है तो इजीली आपको यहाँ पर नीचे स्क्रॉल करने पर ये मिल जाएगा। पासवर्ड एंड सिक्योरिटी ऑप्शन पर क्लिक करिए। अब क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं फर्स्ट ऑप्शन आएगा स्क्रीन लॉक, तो स्क्रीन लॉक पर क्लिक करिए। अब क्लिक करने के बाद ऑप्शन आएगा आपको क्या सेट करना है, जैसे कि पैटर्न, पिन या फिर पासवर्ड। तो हमें यहाँ पर सेलेक्ट करना है पैटर्न, यानी कि हमें यहाँ पर पैटर्न लॉक लगाना है स्क्रीन पर, तो हम ऊपर क्लिक करेंगे पैटर्न पर। अब उसके बाद आपको थोड़ा सा वेट करना होगा, यहाँ पर नीचे गॉट it पर क्लिक करिए। अब जो लॉक आपको सेट करना है वो यहाँ पर आप क्रिएट करिए। अगर आप कोई पिन या पासवर्ड यहाँ पर लगा रहे हैं तो अपना पिन या फिर पासवर्ड एंटर करेंगे। हम यहाँ पर पैटर्न लॉक लगा रहे हैं तो हम क्रिएट करते हैं एक पैटर्न लॉक। और पैटर्न को क्रिएट करने के बाद आएगा draw pattern again to confirm, यानी कि कंफर्म करना है तो कंफर्म करने के लिए फिर से ड्रॉ करेंगे। उसके बाद नीचे कंफर्म पर क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पर अगर आपके फ़ोन में फिंगरप्रिंट होगा तो ऐड का ऑप्शन आ जाएगा। अगर ऐड करना है तो कर सकते हैं, तो यहाँ पर हम कैंसिल करते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं हमारे फ़ोन में यहाँ पर स्क्रीन लॉक लग चुका है। तो इस तरह से आप अपने Redmi के फ़ोन में स्क्रीन लॉक लगा सकते हैं। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।